प्यारे बच्चे, नमस्कार। क्या आप जानते हैं कि पैसे कहाँ बनता है और कौन से राज्य में बनते हैं? पैसे तो आपने बहुत चलाए होंगे, लेकिन आपको ये नहीं पता होगा कि ये पैसे कहाँ पे बनते हैं और कौन से राज्य में बनते हैं। तो चलिए आज हम सीखेंगे। तो जैसे आप देख पा रहे होंगे ये स्क्रीन पर कि ये एक रुपये के, दो रुपये के, पाँच रुपये के, दस रुपये, अब तो खैर बीस रुपये के भी सिक्के आ गए हैं चलन में। तो आज हम यही जानेंगे कि कहाँ ये बनते हैं। जैसे पाँच रुपए के, दस रुपए के, बीस रुपए के, पचास रुपए के, सौ रुपए के, अब पाँच सौ रुपये के और ये हज़ार यानी कि दो हज़ार रुपये के ये नोट्स हैं। तो चलिए हम जानते हैं कि कहाँ कहाँ पे ये पैसे बनते हैं, यानी भारत के कौन से कोने में ये बनते हैं, यानी किस राज्य में बनते हैं। ठीक है, चलिए तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि ये सिक्के कुल छः जगह बनते हैं, यानी कि छः जगह। ठीक है, कौन कौन से? सबसे पहला यहाँ पे देखिए क्या है, सबसे पहले है इंडियन सिक्योरिटी प्रेस नासिक, यानी भारतीय सिक्योरिटी प्रेस है नासिक। ये कहाँ है जी? महाराष्ट्र में। ठीक है, कहाँ है ये? महाराष्ट्र में। तो ये जो है नासिक रोड स्थित भारत प्रतिभूति मुद्रणालय है, जो डाक संबंधी लेखन जितने भी होते हैं, डाक टिकट हो गए, बाकी विभिन्न टिकट हो गए, जैसे अदालती, जैसे कि आपके वकील मतलब कि अदालत में जो टिकट्स वगैरह लगते हैं, या गैर अदालती जो टिकट होते हैं, स्टैम्प्स होते हैं, बैंक के चेक होते हैं, बॉन्ड्स होते हैं, राष्ट्रीय बचत पत्र जैसे पोस्टल ऑर्डर, पासपोर्ट, या फिर इन सभी तरह के जितने भी चीज़ें होती हैं सरकारी क्षेत्र में, वो सारे के सारे कहाँ बनते हैं? ये ये महाराष्ट्र में बनते हैं। इंडियन सिक्योरिटी प्रेस यह कहाँ है? महाराष्ट्र में। ठीक है, अगला देखिए currency note press Nashik. Maharashtra में दो जगह बनते हैं, एक महाराष्ट्र में ये इंडियन सिक्योरिटी प्रेस नासिक और दूसरा करेंसी नोट प्रेस नासिक। ये दोनों ये कंपनी के नाम है जहां बनते हैं। मुद्रा नोट प्रेस नासिक, ये कहाँ है? महाराष्ट्र में। ठीक है, ये भी महाराष्ट्र में। यहाँ पे क्या बनते हैं देखो, यहाँ पे दस रुपए के, यहाँ पे दस रुपए के, बीस रुपए के, पचास रुपए के, ठीक है, सौ रुपए के, पाँच सौ रुपए के, ठीक है, और इसके अलावा ये हज़ार या तो अभी नहीं बनते हैं, दो हज़ार रुपये के। यानी ये जो नोट्स है ना, नोट्स सिक्के नहीं, ये सारे के सारे महाराष्ट्र में बनते हैं। कहाँ पर? ये करेंसी नोट प्रेस नासिक में। नासिक जगह है कहाँ पर? महाराष्ट्र में। तो आपको ये समझ में आ गया होगा कि ये दस रुपये, बीस रुपये, पचास रुपये, सौ रुपये, पाँच सौ रुपये, दो हज़ार रुपये के जितने भी आपके पास नोट हैं या देखा है आपने, ये सभी के सभी कहाँ बनते हैं? महाराष्ट्र में। ठीक है, चलिए अगला देखिए, अगला सिक्योरिटी प्रिंटिंग प्रेस, ये कहाँ है जी? हैदराबाद में। सिक्योरिटी प्रिंटिंग प्रेस कहाँ है? हैदराबाद। ये हैदराबाद की जो है ना, हैदराबाद कहाँ है? ये दक्षिण में। ठीक है, हैदराबाद की स्थापना दक्षिण राज्यों की डाक लेखन सेवक, ठीक है, ये सभी सामग्री करने के लिए इसका यूज किया गया था। इसको कब किया गया था स्थापना? ये उन्नीस सौ में किया गया था। कब? उन्नीस सौ बिरासी में। ठीक है, यहाँ पे भी क्या क्या बनते हैं? डाक टिकट हो गया, उत्पादन शुल्क हो गया, कस्टम ड्यूटी शुल्क हो गया, स्टाम्प्स हो गया, ठीक है, ये सारे के सारे कहाँ बनते हैं? ये security printing security printing press Hyderabad में। तो कहोगे सर यहाँ महाराष्ट्र में भी बनते हैं, यहाँ हैदराबाद में। तो देखो ये क्या है, दक्षिण भारत में है। तो यहाँ से दक्षिण भारत को यहाँ मान लीजिए अगर कोई उत्तर भारत में है या फिर तो यहाँ से यहाँ ले जाने में थोड़ा कॉस्ट वगैरह पड़ता तो उस समय, इसलिए उस समय क्या किया कि ये हैदराबाद में ये सारे सेटअप लगा दिया गया उन्नीस सौ बिरासी में। ठीक है, अगला देखिए, अगला जो कहाँ बनता है ये है बैंक नोट प्रेस देवास। ये देवास कहाँ है? ये मध्य प्रदेश में है। कहाँ है? मध्य प्रदेश में देवास। ये कहाँ है? मध्य प्रदेश। ठीक है, तो अब देखिए ये जो मध्य प्रदेश में क्या क्या बनते हैं, देखिए <clears throat> देवास है, यहाँ पे देखिए क्या क्या बनते हैं। यहाँ पे भी जो देवास है ना, यहाँ पे भी क्या क्या बनते हैं देखिए, बीस रुपये, बीस रुपये के, पचास रुपये के, सौ रुपये के, यहाँ पे भी नोट्स बनते हैं, सिक्के नहीं, बीस रुपये, पचास रुपये, सौ रुपये के नोट्स यहाँ पे बनते हैं। कहाँ पे? ये देवास। देवास कहाँ है? मध्य प्रदेश में। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, आपको समझ में आ गया होगा। अगला bank note press Dewas Madhya Pradesh, ये इसका मिल का नाम है। कौन से? सिक्योरिटी पेपर्स मिल्स। ये कहाँ है? होशंगाबाद। ये होशंगाबाद कहाँ है? ये भी मध्य प्रदेश में। ठीक है, ये होशंगाबाद कहाँ है? मध्य प्रदेश में। ये उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में चालू किया गया था। कब? उन्नीस सौ सड़सठ और ये अड़सठ में इसको चालू किया गया था। इसको करने के लिए क्या गया, क्या था? करेंसी नोट, जैसे बैंक के नोट हैं, करेंसी नोट हैं, कागज तथा नॉन जुडिशियल स्टाम्प पेपर जैसे होते हैं, छपाई का प्रयोग यहीं पे होता है। इसके अलावा जैसे पेपर जो छपता है ना, उसका कागज का जो उत्पादन होता है वो भी यहीं पे होता है। ठीक है, यहाँ मिल है, जो आप पेपर यानी कि जो आप पैसे आपके पास मिलता है ना, उसका पहले कागज बनता है, यानी कागज बनते हैं। तो ये सारे कागज कहाँ बनता है? ये बैंक नोट ये देवास में ही बनता है, नहीं मध्य प्रदेश में ही। ठीक है, अगला है हमारा देखिए क्या है, सहबनी, ये वेस्ट बंगाल में है। और दूसरा है मैसूर, ये कर्नाटक में है। सहबनी पश्चिम बंगाल और मैसूरी कहाँ है? ये कर्नाटक में है। यहाँ पे क्या बनता है देखिए, तो आपको बता दें कि यहाँ पे जो सहबनी है ये कहाँ है? पश्चिम बंगाल में, और मैसूरी कहाँ है? ये है कर्नाटक में। तो देखो ये दो नए आधुनिक करेंसी नोट प्रेस हैं, ये जो हाल फिलहाल में इसको सेटअप किया गया था, शैलेबनी पश्चिम बंगाल में और मैसूर कर्नाटक में। यहाँ पे क्या है कि आरबीआई के नियंत्रण में, यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के नियंत्रण में, कंट्रोल में नोट्स छापे जाते हैं। यहाँ पे भी पैसे छापे जाते हैं। कहाँ पे? आरबीआई, आरबीआई के गाइडलाइन के तहत, यानी कंट्रोलिंग में। ठीक है, तो आपको समझ में आ गया। चलिए अब हम सीखेंगे ये ऐसे स्क्रीन पे कि ये जो सिक्के हैं, अब हमने समझ गया कि ये सारे कहाँ बनते हैं, देवास में, मध्य प्रदेश में, कर्नाटक में।
ठीक है, और पश्चिम बंगाल में। ये सारे कहाँ, ये नोट्स बनते हैं, ठीक है। अब हम सीखेंगे ये जो सिक्के हैं, सिक्के जहाँ बनते हैं ना उसे मिंट्स कहते हैं। उसको क्या कहते हैं? मिंट्स, या हिंदी में कहते हैं टाक, टकशाला। क्या? टकशाला। यानी कि भारत सरकार की कुल मिला के चार टकशाला है जहाँ पर ये सिक्के बनते हैं, यानी कि पैसे बनते हैं। कहाँ कहाँ? एक तो है मुंबई में, एक कहाँ है मुंबई में, दूसरा है कोलकाता में, तीसरा है हैदराबाद, चौथा है नोएडा। मुंबई, कोलकाता, हैदराबाद, नोएडा, यानी कि चार जगह हैं जो कि पाँच रुपये, दस रुपये, बीस रुपये के ये जो सिक्के बनते हैं ना, ये यही बनते हैं। पहला टकशाला भारत सरकार का मुंबई में जो 1830 ईस्वी में इसको सेटअप किया गया था। दूसरा कोलकाता में जो 1903 ईस्वी में, और हैदराबाद 1950 और नोएडा में जो हाल फिलहाल में उन्नीस सौ नवासी, यानी कि 90 के दशक के लगभग में नोएडा, यानी जो दिल्ली के बगल में, यहाँ पे भी पैसे बनते हैं, यानी कि टकशाला है, ठीक है। अब आप इसको आइडेंटिफाई कैसे कर सकते हैं कि कौन सा जो सिक्का आपके पास है, ये कौन से सिक्के कहाँ पे बने हैं। जैसे यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, इसकी मैं बात करूँ तो यहाँ पे देखिए डायमंड कलर की यहाँ पे शेप दिख रहा होगा। देखो यहाँ पे दिख रहा है ना, अगर मैं थोड़ा इसको आपको बड़ा करके दिखाना चाहूँ तो आप बिल्कुल आसानी के साथ इसको देख पाएंगे। आप, मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ आपको। चलो यहाँ देखिए, यहाँ पे देखिए क्या है, आ, यहाँ पे देखिए कुछ भी साइन नहीं है। यहाँ पे देखिए कोई साइन है तो कहोगे जी कोई साइन नहीं है, यहाँ पे कोई साइन नहीं है। जब कोई भी साइन नहीं हो ना तो ये कोलकाता में ये पैसा बना होगा, इसका मतलब समझ लिए नो मार्क है, यानी कि जिस सिक्के में आप देख रहे हो कोई भी मार्किंग नहीं है, वो पैसा कहाँ बना होगा, कोलकाता में। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे दिख रहा है ना, क्या दिख रहा है, तो कहोगे जी आपको दिख रहा होगा स्टार, स्टार बना हुआ, क्या बना हुआ है, स्टार बना हुआ है। तो जब ये स्टार बना हुआ है तो यहाँ देखिए जूम करके देखा है, क्या ये स्टार है, तो स्टार वाला जो भी सिक्का होगा वो हैदराबाद में बना होगा। स्टार वाला सिक्का जो भी है वो कहाँ बना होगा, हैदराबाद में। अब यहाँ पे देखिए खाली डॉट है, कुछ नहीं, खाली ये क्या है, डॉट है। तो डॉट वाला पैसा होगा वो कहाँ बना होगा, वो बना होगा हमारा ये नोएडा में। कहाँ पे, नोएडा में। तो देखो, और यहाँ पे देखो, जैसे यहाँ पे देखो डायमंड शेप के हैं, इस तरह से क्या है ये डायमंड शेप। तो ये जो डायमंड शेप के होंगे ये बने होंगे मुंबई में, बिना मरका वाला कोलकाता में, यानी कि किसमें कोई कुछ नहीं होगा। और जो अगर स्टार का साइन होगा तो हैदराबाद में, और अगर डॉट का होगा तो ये नोएडा में। तो ये चार जगह हमारे जो हैं पैसे बनते हैं, ठीक है। अब मैं आपको इसको डिटेल और बता देता हूँ। जैसे देखिए, अगर कोई सिक्का मुंबई का होगा तो आप कैसे पहचानेंगे, अगर उस सिक्के में मार्किंग अगर इस शेप का हो, कैसे डायमंड शेप का हो, तो आप समझ लेना कि ये पैसा कहाँ बना होगा, ये मुंबई में बना होगा।
दूसरा, अगर कोई भी मार्क नहीं है, यानी खाली है तो आप समझ लीजिए कि ये कहाँ बना होगा, ये सिक्का ये कोलकाता में बना होगा। तीसरा, अगर यहाँ पे स्टार के साइन से होंगे अगर, ठीक है, जैसे अगर जो सिक्का आपके पास है और उसमें क्या होगा, स्टार का साइन होगा, यानी स्टार का सिंबल होगा, ठीक है, तो जब वो स्टार का सिंबल होगा तो ये कहाँ बने होंगे, ये ये हैदराबाद में। आपके पास भी पैसे होंगे, coins होंगे, उसे एक बार देखिए, वहाँ से आपको पता चल रहा होगा क्या कि ये पैसे कहाँ से बने हैं। मतलब कि आप इस मार्किंग को देखकर, यानी कि सिक्के में ये साइन देखकर, ये सिंबल देख के आप पता कर सकते हैं कि ये पैसे कहाँ पे बने हैं और कहाँ पे नहीं बने हैं। तो ये स्टार है, तो स्टार जहाँ पे बना होगा इसका मतलब है कि ये हैदराबाद में बना होगा। और अगर सिर्फ ऐसे डॉट है, यानी कि छोटा सा डॉट सा आपको दिख रहा होगा, तो ये आप समझ लीजिए ये नोएडा में बना होगा, ठीक है, आपको समझ में आ गया। तो चलिए मैं एक सिक्का आपके सामने ये दे रहा हूँ, आप बताइए कहाँ बना होगा। यहाँ पे हम देखेंगे, देखिए यहाँ पे हम देखेंगे तो यहाँ पे ये साइन दिख रहा है, क्या दिख रहा है, स्टार दिख रहा है। तो आप ये बताइए स्टार जो दिख रहा है ये पैसे कहाँ पे बना होगा, तो कहोगे जी ये स्टार है, कहाँ है स्टार, देखो ये है स्टार, तो स्टार कहाँ है, स्टार है हैदराबाद, यानी कि ये कहाँ पे बना होगा, ये हैदराबाद में बना होगा, ठीक है, समझ में आ गया आपको। तो इस तरीके के आपके पास जितने भी सिक्के हैं उसे एक बार निकाल के देखो और देखो कौन से पैसे कहाँ पे बने हैं, ठीक है। Dear student, thank you for watching.